इस टूला में वेलकम बैक तो मैं चैनल मैंसस्टुटी फॉर सीब्यस्टी पैटर्ण तो डूल इंट विल कवर कोश्टिन 11-18 अपरश्टिन 61 chapter 14 percent है तो question number 11 8 करते है, find the number whose 12.5 percent is 3.5 सबसे पहले हम यहाँ पर solution में लिखेंगे 12.5 percent of number हमें नहीं पता है, तो सी ज़िए हम लिखेंगे यहाँ पर required number okay equals to 3.5 now 12.5 को पत्र में चीशे रहेंगे I mean पत्र डिसको साने रहेंगे तो यहाँ पर 100 आजाएगा into required number is equals to 3.5 now required number equals to 3.5 in 200 and upon me 12.5 point से point जो है वो cancel out हो जाएगा अब इनको पहले हम 5 के डब से कठा कर लेते हैं 5 to 10 5 to 10 पास नमबाब पास नमबर जो नमबर जो बस्टेगा रहे हैं 7 इंटो फोर विच इपूल तू ट्वेंटी एट क्वेशिट नमबर ट्वेल एट फाइंड अमाउंट वोस त्वेल परसेंट इस रूपीस फिप्टेंट तो यहां पे भी हमें क्या करना पड़ेगा त्वेल परसेंट अफ रिक्वाइड अमाउंट इस रूपीस 15 अब ट्वेल अपॉन हंड़ेड इंटो रिक्वाइड अमाउंट इस रिक्वाइड परसेंट इंटो हंड़ेड अपॉन में ट्वेल अब इसकोच रिकी डबल से करकर जेते पले 3 फोज़ चर्ट रिक्वाइड 3 फाइड परसेंट 3 फाइड फिफ्टीन 4 रणज़ एड पॉर 4 फोज़ एड एड 4 फाइड प्वाइड त्वेंटी पाइड रिक्युंक्वाइड अब छैगा 5 इंटो 25 5 इंटो 25 सेंटीमेटर यहां पर हमें क्या करना पढ़ेगा सॉलुशन में 18 परसेंट और रिक्वायर लेंग इस इकल स्टू 27 सेंटीमेटर इनको पहले हम श्रीकी टेवल से कड कर सा लेते हैं 36 18 39 27 three two the six three three the nine towards the two two dedim 100 my past number time in three into fifty which is equals to 150 centimeter yeah now see the question number 14 find the weight whose 20 percent is 250 we have to be calculating it 20 percent of required weight equals to 250 gram now 20 upon 100 into required weight equals to 250 gram now required weight equals to 250 into 100 upon 20 0 से 0 गया 202, 250 जा 100 तो यह जाएगा 25 into 50 25, 5 जा 125 और 0 ठीक ही यह आपका ग्राम में आगे तो इसको हम अब कनवर्ट कर सकते हैं केजी में तो यह थाजन से जब डिवाइट करेंगे नॉर्मली तो 1 kg and 250 ग्राम आजाएगा क्लिया क्वेशन नमगर 15 इन अ क्लास और 40 पूपल्स 35 परसेंट आर ग्र्ल्स ठीक है 40 बच्चों में से 35 परसेंट ग्र्ल्स हैं हाव मेनी ग्र्ल्स आर देर इन दी क्लास क्लास में कितनी लड़किया हैं और हाव मैनी और दूपल्स आर बॉइस और बॉइस कितने हैं तो सब्सक्राइब हम क्या लिखेंगे टोटल पूपल्स इकोल्स टू 40 ठीक है फिर नमबर ओफ ग्र्ल्स कैसे नहीं क्या लेंगे 35 परसेंट इंटू 40 0 से 0 ग्या 5 तूपल्स टूपल्स आ ग्या है ठीक है अब हमें निकालने है नमबर ओफ बॉइस नमबर ओफ बॉइस क्या निकलेंगे टोटल प्यूपल्स माइनस नमबर ओफ ग्र्स नमबर ओफ प्यूपल्स month. He spends 75% of his income and the rest he saves. How much does he save every month? यहां पर क्या लिखेंगे? अर्निंग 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 इसके बार लिखेंगे इतना है? 75% है. तो इसकी सेविंग कितनी होगी? 100% minus 75% is equal to 25% टीक है सेविंग सीन अमाउंट 25 upon 100 into 10,800 double 0 से double 0 पर ठो गए 25 को 100 से multiply कर लाते हैं 25 200 तो यहां पर कह रही आया 25 25 and 2 27 तो यहां पर हमारा अमाउंट आ गया है 2700 2700 वो पर मंच क्या करता है saving करता है question number 17 in an examination Nisha obtained 12 marks out of 650 what percent of marks which she gets उसे कितने percentage marks मिले हैं तो सबसे पहले क्या लिखेंगे total marks is equals to 350 obtained marks 312 percentage of marks equals to obtained marks upon my total marks into 100 obtained marks हमारे 10 to 12 total total 60 into 100 10 10 10 cancel out हो गया ठीक है अब हमें क्या करने को 5 to table से divide कर जेते हैं 5 बंजे 5 5 to 15 5 to 10 अब 13 की टेबल में 312 राता है 13 बंजे 13 13 to the 26 13 for the 52 तो माल पास नमबर्स आ है 24 into 2 which is equals to 48 48 percent I have percentage ठीक है question number 18 है a metal contains 36 percent zinc and the rest is copper find the quantity of zinc and copper in 325 gram of this metal जब से पहले क्या लिखेंगे quantity of zinc 36 percent और उसके बाद लिखेंगे rate of metal 625 gram now quantity of copper in percentage तो हन्डेट परसेंट माइनस करेंगे उतने जिंक वाला परसेंट ठीक है तो हमारा आजाएगा यहाँ पर 64 percent copper का ठीक है अब लिखते हैं यहाँ पर quantity of copper in gram 64 अपॉन हन्डेट इंटू 325 पहले इसको 5 की डेबल से डिवाइट कर लेते हैं 5 to 810 0 5 to 810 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 ठीक है अब बचे हैं हमारे पास 4 4 to 4 to 4 4 to 4 4 to 4 4 to 6 to 24 ठीक है हमारे पास amount आया निकल के 16 into 13 अब 16 को 13 से multiply कर लेगे 16 to 48 और के रही गया 616 और 4 20 200 ग्राम है ना अन क्वांटिटी ओफ जिंक 325 ग्राम में से मानास कर दो 208 ग्राम 15 में से 8 जाएगा 7 1 में से 0 जाएगा 1 3 में से 2 जाएगा 1 117 ग्राम जिंक की क्वांटिटी है तो आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना शेयर करना अपने दोस्तों में ताकि इन वीडियो का जो फायदा है यानि की जो बेनेफिट है वो आपके फ्रेंड्स अगरा भी ले सकें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बैल आइकन को प्रेस करना क्योंकि बैल आइकन प्रेस करने काद आपको मेरी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा ओके आज के लिए सिर्फ इतना ही टाटा बैबाई